पंजाबी अकेडमी चैनल विच आप सब्दा एक वार फिरतों स्वागत है इस तो पहला की वीडियो शुरू करिए मैं आप जी नू बेंती कर दी हां कि नम्या वीडियोस प्रापत करन लई साड़े चैनल नू सब्सक्राइब करो ते नाल ही बेल आइकन दे बटन नू दबाओ अगर वीडियो अच्छी लगे ता लाइक शियर जिरूर करो आज जसें बार्मी कलास दी उस तक लाजमी पंजाबे विच दर्ज कहानी माडा बंदा पढांगे जिस दे कहानी कर हन प्रेम प्रकाश सब्तो पहला असी कहानी कर प्रेम प्रकाश जीदे जीवन बारे जानांगे प्रेम प्रकाश ता जनम 1922 इस्वी विच खन्ना जिला लुदियाना विखे शिरी रामपर शा जीदे कर माता शिरी मती देया बंती दी कुखों होया उना इकद्यापक अते संपातक वजों कम कीता अते साहित रचना कीती आप दे कहानी संग्रय एहन नमाज जी कुझ अनकिहा वी रंग मंच ते पिक्षू आपने स्वैजीवनी बंदे अंदर बंदे अते आतम माया अते नावल दस्तावेज वी लिखे आपनू राश्ट्री साहित अकादमी वल्लों कुझ अनकिहा वी कहानी संग्रय लई पुर्षकर देखे सम्मानित कीता गया कहानी माडा बंदा रिक्षे वाला बाहर खड़ा सी मेरी पत्नी ने मेथों चोरी चोरी रिसोई चो निकल के ओनू दो वार देखेया फेरो बुहेच खलो के मेरे वाल वेखन लगई मैं खिजी जही नजर नाल उस वल तक्या ताउर रिसोई विच वड़के चाबनों लग पई मैं मेशते बैके फिर ओही चिठी लिखन दा यतन करन लगगा जेडी कई दिना तों अदूरी पई सी जंगलात दे अफसर अपनी पुवा दे पुत्तर परानू फरनीचर बनवा के पेजन लई लिखना सी साइसते डिजाइन लिखन वेले गल उलज गई सी जरा को सुलजन लगई ता पत्नी ने आके होली देने किहा हैं जी ओ उत्ते ही खुलोता है पत्नी हाले वी बेचान सी मैं चौंदा सी पई उदा त्यान ही ना करे पर मेथों आपनी चिठी वी नहीं लिख हो रही सी मैं उनूं बारी विच्चों वी कई वार वे चुका सी की उहो उत्ते ही खडोता सी चौंक दे खब्बे पासे अपने रिक्षे दा रुख पारकवाल करके खडा सी पहला उहो रिक्षे दी गद्धी ते बैठा सी ते फिर उहो पैडल ते खलो गया होन उने काठी ते कूणी रखी होई सी ते चुका खलोता सी जिमें उने किते जाना ही नहीं हुंदा रिक्षे वाले ने मुड के एक वार वी साड़े वाल नहीं देखिया ओहो सिरफ खाली पलाट वल वेखी जार है सी जिमें ओदा साडे नाल कोई लैन देन ही ना होवे उस दी कुब्भी होई पिट ते सजे मोडे दी हड़ी तक पैडी जही बुर्षट ते हो रंग दे कपड़े दी टाकी लगी होई सी उस दे कच्छे हेट कालियां सुक्यां लगता सन ते सिर्देवाल मेले ते उलजे होई सन उनु वेक के दिल खराब होंदा सी जे ओधी फोटो खिच के एकबार वी चापी जावे ता हेठा लिख दिता जावे ए है ओ मुंडा जेडा अपने मालक ओधी पतनी ते इकलोते पुत्तर नु कतल करके उनना दे सारे ग्याने लेके पज गया सी ता लोग सच ही मन लेनंगे ओधिया पुखिया पुखिया नजरा एस तरह हरानी नाल वेक दिया ने जिमे कुछ चंगा वेक्खिया है नई होंदा कमीनिया जिया ओधिया अख्खा जधो उने पैडा मूँ करके आने कड के मेरे वल तक्या सी ता मेनू खी जा गई जदो उसने मेरी पतनी दे फडाय होई दोर पे बुढ़ बुढ़ करके मेरे वल वगा मारे ता मेरा दिल कीता भी ओनू मैं हुनई वालां तो फड़के थल्ले सुट लमा ते सुकियां जहियां बावा दे काने मरोड देयां पर मेरी पतनी ने मेननू रोक दिता कुझ मैं आप भी चुप कर गया एस कमीने जहे बंदे नू की हत लोना है छिट्टे ही पैन गे ओ निक्की जही गाल कड देवे हाथ चुक लवे शरीफ आदमे दीता मिट्टी हो जान्दी है फेर पामे ओहो अपने आपनू ही गाला कड लवे लोग समझदे ने दूजे नू ही कड रहा है उन्जता मैंने चौदा सी की माड़े बंदे नाल लड़या जावे पर इही बे इनसाफी वी सै नहीं हुँदी की रिक्षे वाला दोर पे तै करके तिनुर पे मांग लवे हुन कहानी कार दे पुत्तर ने अंदर आके दस्या की रिक्षे वाला ता उत्ते ही खड़ा है ओ इक बंदे दे पुछन ते वी कंपनी बाग नू नहीं गया एस उनके कहानी कार नू रिक्षे वाले दे रवेये थे होर गुसा आ गया जेडा की इक उर पे पिछे अपना समाते अपनी कमाई बरबाद का रह सी उस दी पतनी ने सोय विचो बाहर देख़या था कोई रिक्षे वाला उस कोल खड़ा सी काली नाल उस नाल कल करके अड़े वाल चला गया हुन कहाने कर सोच रहा सी किते ओहो अपने होर साथिया नूना बलोन गया होवे पर बारों ओहो दिखावा कर रहा सी कि ओ रिक्षे वाले दी कोई प्रवा नहीं करदा कहाने कर दी पतनी फिर आईते कहन लगी चंगा हुन्दा की जे रिक्षे वाले निवीक चादा कप पला दिन्दी हुन डोलनी पैनी है ओ समझो तेदा कुई राह लब रही सी ओ पती नू कह रही सी की जे कर रात होवे ते मी पैन्दा होवे ता ओ रिक्षे वाले नू तिन उर्पे ही दिन्दे हन कहानेकार ने सक्ती नाल उस दी गलनू कटदेया केहा कि हुन मी पह रहे आए जा फिर रात है एक गल्ना कर दें उसने दो तिन सत्रा लिख के चिठी पूरी कर दिती हुन कहानेकार नो अपनी पतनी दी इस आदती खीचार ही सी कि जदो भी कोई चगड़ा पैजावे फिर उसनो सुल्जोन विच लग जान्दी है कहानेकार गुसे नाल उठ्या ते रिक्षे वाले नो पुछना चौंता सी कि उसने जाना है जा नहीं नई ता फिर उहो पुलिस नो बलाके उस देवरुद शिकायत करे कि जोदो उसने वरांडे विच आके देख्या ता रिक्षे वाला जा चुक्का सी हुन उसने अपनी पतनी नो अवाज मारी ता हो तरम पोथी पड़ रही सी ही रिक्षे वाले दे जान बारे सुन के उसने तरम पोथी वरांडे विच दी बन्नी उत्ते रख दित्ती हुन दो में लौन विच निश्चित होके बैठ गे कहाने का ने राती फिलम वेखंदी तजवीज रखी पतनी ने के हा हो हुन तिनुर पे जेड़े रिक्षे वाले नू देने सन हुन उहू पिंगल वाडे नू दे देनगे ते जेड़े पंजाब ऐसे उसनू दियन दी गल कही सी ओ पंजाब ऐसे अड्डे वाले केसे मंगते दे हाथ ते तर देंगे कहानेकार ने वी उसना सैमती पर गटाई ते फिर दोनों मुस्करा पे इस परकार इस कहानी विच कहानी कार ने साड़े समाज दे पात्रा दे माडे किरदार दे चलक पेश कीती है जिस विच मद शिर्यानी दे पात्र उस दे व्यांग दा निशाना बने हान इस परकार कहानी दा विशा यथार तक मुनोवग्यान दे व्यांग आतमक है माडा बंदा कहानी दा सार मारं दी कोशिश कीती पर रिक्षे वाला अखां कड़दा होया तुर्पया ते नेड़े चोंक विच जाके खड़ गया कहानी कार दी पत्नी ने ह्रिसोई विच्चो उसनू चोरी चोरी दो वारी देखेया ओदर कहानी कार अपनी पुवा दे पत्नू फरनीचे बनवा के पेजन लई चिठी लिखन लगगा पर ओहो खिड़की विच्चों रिक्षे वाले नू देख रहा सी ते यहो चिठी लिखदा होया बेचैनी विच्च सी रिक्षे वाली दी पिट कुब्भी होई पई सी उस दे सज्जे मोड़े दी हड़ी तक पैड़ी जही कमीज ते किसे होर अंग दी टाकी लगई होई सी उस दे सिर्दे वाल वी मेले ते उलजे होई सन कहानी कार नू पता सी की रिक्षे वाला पंजा पैसे होर लेना चौंदा है पर अगर ओहो प्यार नल पैसे मंगदा ता उसनों पैसे मिल जान दे कहानी कार दी पतनी हमदर दी जाँ डर कारण उस दी वकालत कर रही सी कहानी कार नू लग गया की ओ अपने साथ्या नू बलॉन गया है ते हून कहानी कार सोचदा है की इना विच बहुत एकता हुंदी है कहानी कार दील करदा है की ओ रिक्षे वाले नू कहे की पला मानस बन के पैसे लेके तुर जावे नई ता उस्दे चित्तर पैन गे ते हो पुलिस नूँ फोन करके कैदेवेगा की रिख्षे वाला उसनू तमकिया दिन्दा है पर उसने देखिया की रिख्षे वाला जा चुक्या है कहानी कारदी पतनी दे चेरे तो हुन दुख दा परवाव खतम हो गया उसने कहानीकार नू आख्या कि हुन आपना तिन्य रुपे पिंगलवाडे नू देवांगे ते जेड़े पंजार पैसे उसनू वद्ध देने सन ओ किसे मंगते दे हाथ तुते रख देवांगे कहानीकार ने अपनी पत नाल सैमती परगड कीती ते फिर दोनों मुस्करा पै इस परकार इस कहानी विच कहानीकार ने साड़े समाज दे पात्रां दे माडे किरदार दी चलक पेश कीती है जिस विच माद श्रयानी दे पातर उस दे व्यांग दा निशाना बने हन इस परकार कहानी दा विचा यथार्थक मुनोवग्यानिक ते व्यांग आत्मक है हुन प्रेशन उत्तर रिक्षे वाले दा हुलिया अपने शब्दा विच ब्यान करो उत्तर रिक्षे वाले दी पिट कुब्भी होई सी इस दे सज्जे मोड़े दी हड़ी तक पैड़ी जही कमीज ते किसे हुव रंग दी तक की लगी होई सी उसने कच्छा पाया होया सी जिस दे हेट उस दिया कालिया सुक्या लगता दखाई दिन दिया सान उस दे सिर्दे वाल मेले ते उल्जे होई सम लेखक दे रिक्षे वाले बारे की विचारहान अपने शब्दा विच लिखो उत्तर लेखक उनसा रिक्षे वाला कमीना है उस दिया पुख्या नजरा इस तरह दिया सन जिमें इना ने कुछ चंगा देख्या ही नहीं हुंदा वो सबजी मंडी तो कर दे दो रुपे करके तिनुर रुपे ठगना चोंदा है लेखक उनसा रिक्षे वाला बेवकुफते जाहल है वो नजराइस टांगनाल एक रुपया कमोन बदले दो रुपे दी सवारी चड गिंदा है उसने चोंग विच खड के एक कंटा बरबाद कर देता सी जद की इस समय विच पंज रुपे कमाई जा सकदे सन कौश्चन रिक्षे वाले दी केडी गल उते कहानीकार नू बहुत गुसा चड़दा है कहानीकार ने जदो रिक्षे वाले नू अपनी पत्नी दवारा फड़ाए रुपय बुड़बुड कर देयां बगा के मारदियां देख्या ता उसनू गुसा चड़ गया कुसदा दिल किता सीकी हो उसनू वाला तो फड़के हेटां सुट लवे ते उसनियां कान्या वर्गया बाहा नू मुरोड सुटते अगला कौश्चन रिक्षे वाले नू ना दित्ते जा सकन वाले तिन रुपय या दे बोजतों मुक्त हो लई पती-पतनी की तर्कीब सोच दे हां उत्तर पतनी केंदी है कि ओ रिक्षे वाले नू ना दित्ते जा सकन वाले तिन रुपई पिंगल वाड़े नू देश देनगे जदों पती पुछदा है कि जड़े पजाब ऐसे उसने रिक्षे वाले नू वद देने सान उन्ना दा की करेगी ताँ पतनी उत्तर दिन्दी है कि ओ किसे मंगते दी तली उत्ते तर देनगे प्रेशन कि रिक्षे वाला तो होनू भी माड़ा बंदा लगदा है दलील दियो उत्तर रिक्षे वाला इस करके माड़ा बंदा है क्योंकि ओ तै किते पैसें तो जादा पैसे मंगल लई निम्रता दिथां गुसे तो कम लेंदा है पर ओ इस करके भी माड़ा बंदा नहीं तूँकि योहो अपने हाकदा दिखावा करदा है ते अपने स्वैमानू काईम रखदया होया कहाने कारदे कारवाल मुढ के देखदा भी नहीं हुन वस्तु निस्ट परेशन माड़ा बंदा कहानी विच कहानी कार मेज उत्ते बै के की लिख रहा सी उत्तर चिठी माड़ा बंदा कहानी विच कोन-कोन बेचैन हन उत्तर कहानी कार ते उसदी पतनी प्रेशन माड़ा बंदा कहानी विच केडा पातर बेचैन ता है पर हाजर नहीं करदा उत्तर कहानिका, कहानिकार किसनु चिठ्धी लिख रहासी, उत्तर पुगा दे पुत्तर नू कहानिकार रिक्षे वाले उत्ती हांत चुकान तो क्यों रुक गया, उत्तर बेजती दे डरू कोश्चन, रिक्षे वाले ने कहानी कार्दी पतनी तों सबजी मंडी तों कार्थ तक किन्ने पैसे लेने तै किते उत्तर दो रुपे कोश्चन, कहानी कार्दी पतनी किते रेंदे सान उत्तर माडल टाउन विच प्रिशन, माडा बंदा कहाणी द्याकटनामा दिन दे केडे समे वापर्दियाहान उत्तर दपैर दे लगपग दो वजे प्रिशन, कहाणी कार्दी पतनी दे दित्ते दो रपयाना रिक्षे वाले ने की किता सी उत्तर वगा आके मारे सन प्रिशन, रिक्षे वाला किन्ने रुपे मंग रहा सी उत्तर तीन रुपे अगला कोश्चन, रिक्षे वाले ने पैसे क्यों वगा के मारे सन उत्तर क्योंकि उहो वद पैसे लेना चौंदा सी कहानी का रिक्षे वाले नाल उस दी पत्नी किस तरह गल्म कोना चोंदी है उत्तर उसनो तिन रुपे देखे कहानी कार किनने रुपेयां दिया सिर्गटा पी लेंदा सी उत्तर टाई तिन रुपेयां दिया अगला कोश्चन, कहानी कारते उस दी पत्नी दी बेचानने विच होर कौन शामिल हुंदा है उत्तर उफड़ा पुत्तर माडा बंदा कहानी विच लेख काते उस दी पत्नी नू किसने प्रिशान कीता सी उत्तर हिरिक्षे वाले ने अगला कोश्चन, माडा बंदा कहानी विच लेख की लिखन दा यतन करदा है उत्तर चिठी अगला कोश्चन, माडा बंदा कहानी उनसार लेखक दी पुवादा पुत्तर किस मैक में विच अफसर सी उत्तर जंगलात मैक में दा प्रेशन, माडा बंदा कहाणी विच किस्दे सिर्दे वाल मैले ते उल्जे होय सान उत्तर रिक्षे वाले दे कोश्चन, रिक्षे वाले ने लेखक दी पत्नी दे दित्ते किन्नेर पई वगा अमारे सान उत्तर दोर पे Q. रिक्षे वाले ने दो रपे दी था किन्ने रपे मंगे सान उत्तर तिन रपे Q. माडा बंदा कहाणी उन सार कहाणी कर्म हिन्ने विच किन्नी वर सिनिमा देखदा सी उत्तर दो तिन वार इस तरह अखीर विच में आस कर दी हां कि तो होनू माडा बंदा कहानी चंगी तरह समझ लग चुक्की होवेगी तानवाद